इब्रानियों की किताब उसका तीसरा अध्याय उसका सात से लेकर उन्नीस तक हम इस अध्याय का मनन करेंगे और देखेंगे इस, इसका लेखक हमें किस बात पे ध्यान दिला रहा है, किस बात पे हमें ले जा रहा है, किस बात पे हमें, किस बात पे हमें ध्यान देना है। हम देखेंगे इस अध्याय में से सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। जैसा पवित्र आत्मा कहता है कि यदि आज तुम उसके शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो, जैसा कि क्रोध दिलाने के समय और परीक्षा के दिन जंगल में किया था, जहाँ तुम्हारे बाप दादा ने मुझे जांच कर परखा और चालीस वर्ष तक मेरे काम देखे। दस और ग्यारह। इस कारण मैं उस समय के लोगों से रूठा रहा और कहा कि इनके मन सदा भटकते रहे और इन्होंने मेरे मार्ग को नहीं पहचाना। तब मैंने क्रोध में आकर शपथ खाई कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश करने ना पाए। यहाँ पे जो है पत्र लिखने वाला कह रहा है, जैसे पवित्र आत्मा कहता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो, जैसा कि क्रोध दिलाने के समय और परीक्षा के दिन जंगल में किया गया। यहाँ पे जो है पत्र, जो लेखक जो है इब्रानी का लेखक जो क्रिस्ती लोग थे उनको याद दिलाता है कि जंगल में इज़राइल के लोगों के साथ क्या हुआ था। जंगल में रहने वालों जैसी गलती मत करो, मत पढ़ो, ऐसा मत करो। वे क्या करते थे? उन्होंने अपना हृदय को कठोर कर लिया था। इस चीज़ को हम कैसे देखते हैं? उन्होंने परमेश्वर पर नहीं बल्कि खुद पर भरोसा किया था। उन्होंने परमेश्वर के कार्य को देखा, फिर भी वे भूल गए कि परमेश्वर ने उनके लिए क्या किया था और, और उस पर भरोसा नहीं किया था। प्रभु कह रहे हैं कि लोगों ने देखा कि उन्होंने उसने क्या किया, लेकिन इसमें उनमें कोई बदलाव नहीं आया कि परमेश्वर क्या कर रहे हैं। इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता था परमेश्वर ने उनके लिए क्या किया, उससे भी वे प्रभावित थे, अप्रभावित थे। इस कारण उन्होंने परमेश्वर की परीक्षा ली, क्योंकि इन्हें विश्वास नहीं था कि परमेश्वर जंगल में उनके लिए प्रावधान करेंगे।
पहले ही परमेश्वर ने कोई कई आश्चर्यजनक चमत्कार के माध्यम से इज़राइल के लोगों को बचाया था, लेकिन उन्हें विश्वास नहीं था कि भोजन और पानी की बात आने पर परमेश्वर उनके लिए कोई चमत्कार करेगा या प्रदान करेगा। उनको नहीं लगता था। वे अपने हृदय में सदैव भटकते रहे और परमेश्वर की माँ को नहीं जानते, इसलिए निंदा योग्य है। उन लोगों को कोई आराम नहीं दिया जाता था, ना विश्वास से नहीं जीते। वह लोग अपने हृदय कठोर करते थे और अपने दिलों में भटकते रहते थे और परमेश्वर के तरीके नहीं, परमेश्वर के तरीके के को नहीं जानते थे। परमेश्वर उनको एक पिक्चर दिखा रहा है। उन्होंने क्या किया था जब जब परमेश्वर बात करता था ये लोग नहीं सुनते थे। जब परमेश्वर जो चीज़ करने के लिए कहते थे वो नहीं करते थे। इसको परमेश्वर हर बार बॉर्डर से ले जाता था, हर एक जगह से दूसरी जगह परमेश्वर को गाइड करता ले जाता था। एक बड़ी भीड़ जब थी तो वो लोग दूसरी चीज, दूसरी दूसरी चीज़ों को अडॉप्ट कर लेते थे। जब परमेश्वर को राह दिखा रहा था वो बहुत बड़ी भीड़ थी, तो वो लोग अपनी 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 अपने अपने कार्य में बिजी रहते थे जब उन लोग रास्ते से जा रहे जाते थे। परमेश्वर इसलिए लिखा है दस में, इस कारण मैं उस समय के लोगों से रूठा रहा और कहा कि इनके मन सदा भटकते रहे और इनमें इन्होंने मेरे माँ को नहीं पहचाना, परमेश्वर की शिक्षा को नहीं पहचाना, परमेश्वर की बातों को नहीं पहचाना, परमेश्वर की आवाज़ को नहीं पहचाना। परमेश्वर गुस्सा कब आता है? कब आया परमेश्वर गुस्सा? कब गुस्सा आया? हम क्या कपड़े पहनते हैं, कैसे बाल बनाते हैं, किस रीति से रहते हैं, उससे गुस्सा नहीं आता। परमेश्वर गुस्सा तब आता है जब उसकी बातों को हम नहीं सुनते, उसकी बातों को हम नकार देते हैं। तब वो ग्यारह में लिखा, तब मैंने क्रोध में आकर शपथ खाई कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश कर ना पाएं।
हम देखते हैं खाली जोसेफ, कलेब, कालेब प्रवेश कर पाए इस पूरी झुंड में से। हो सकता है अठारह बार, अठारह, पंद्रह, अठारह लाख लोग होंगे उसमें से प्रवेश प्रवेश नहीं कर पाए। फिर बारह में, हे भाइयों, चौकस रहो कि तुम में ऐसा बुरा और अविश्वा अविश्वा अविश्वानी ना मन हो जो जीवित, जीवते परमेश्वर से दूर हट जाए। एक वार्निंग दे रहा है आपको आपको हमारे हमारे जो मन में है वो परमेश्वर से दूर कर देगा। इब्रानियों तीन का बारह, हे भैया चौकस रहो कि तुम में ऐसा बुरा और अविश्वासी मन ना हो। वार्निंग देता हूँ मैं कह रहा आपका हमारा जो मन है वो परमेश्वर से दूर कर देगा। कब? जब उसकी बातों को नहीं सुनेंगे, उसकी बातों को नहीं पहचान पाएँगे। कब? जब आप परमेश्वर की आवाज़ को नहीं सुनोगे, जब कोई परमेश्वर की शिक्षा में नहीं है, उसके <clears throat> उसके पास परमेश्वर नहीं है। जो परमेश्वर की शिक्षा जिसके पास नहीं है उसके पास परमेश्वर नहीं है। हम खुद को परमेश्वर से दूर नहीं हो जाए। यिर्मयाह सत्रह नौ में कहता है, मन तो सब वस्तुओं से अधिक धोखा देने वाला होता है, उस, उसमें असाध्य रोग लगा है, उसका भेद कौन समझा समझ सकता है। हमारा जो मन है वो भटकता रहता है, दूसरी चीज़ में लगा रहता है। उसे हमें ऐसा नहीं होने देना, हमें परमेश्वर की बातों में मन लगाना है। एक वचन लिखा है, अपने जवानी के दिनों में अपने सर्जनहार को स्मरण रखो, इससे पहले कि विपत्ति के दिनों दिन और वे वर्ष आए जिनमें तुम कहे कि मेरा मन इसमें नहीं लगता, तो प्रार्थना में मन नहीं लगता, चर्च जाने का मन नहीं लगता, बाइबल पढ़ने का मन नहीं लगता। जब हम परमेश्वर को याद रख, रखना था तब याद नहीं रखते।
हम भूल जाते हैं परमेश्वर की बातों को। फिर तेरह में लिखता है, वरन जिस दिन तक आज का दिन कहा जाता है, हर दिन एक दूसरे को समझ, समझाते रहो। ऐसा ना हो कि तुम में से कोई जान पाप के छल में आकर कट, कठोर हो जाए। यहाँ लिखा है एक दूसरे को समझाते रहो। जो शॉर्टकट है सबको जो शॉर्टकट है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। एक दूसरे को सम, समझना है। अगर वो पाप की तह में जा रहा है हमें दिख रहा है वो गलत है उसे समझाना है। उस पाप में नहीं पड़ जाए वो पाप में ना पड़ जाए हमें उसे समझाना है। हमें अपने भाइयों को भी लेके चलना है कि वो जो गलत कर रहे हैं जो गलत राह पे जा रहे हैं भले उनके दिम उन, उनको वो सही लगता होगा पर हमें उसको रोकना है क्योंकि हम मसीह के भागी हुए हैं। यदि हम अपने प्रथम भरोसा पर अंत तक दृढ़ से स्थिर रहें जैसा कह, कहा जाता है कि यदि आज तुम उसके शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो जैसा कि क्रोध दिलाने के समय किया था। भला किन लोग ने सुनकर क्रोध दिलाया? क्या उन सबने नहीं जो मूसा के द्वारा मिस्र से निकल गए थे? और वो चालीस वर्ष तक किन लोगों से उठा रहा? क्या उससे नहीं जिन्होंने पाप किया और उनके लौट थे जंगल में पड़ी रही? और उसने किन से शपथ खाई कि तुम मेरे विश्राम में प्रवेश कर ना पाओगे? केवल उनसे जिन्होंने आज्ञा न मानी। सो हम देखते हैं कि वो अविश्वासी के कारण प्रवेश न कर सके। परमेश्वर को गुस्सा किस पे आया? परमेश्वर को गुस्सा किस पे आया जिन्होंने आज्ञा नहीं मानी, जिन्होंने परमेश्वर की नहीं सुनी? इसको एग्जाम्पल लेकर कह रहा है, अगर आज हम परमेश्वर की आवाज़ को सुनते तो हैं, अपने मन को कठोर मत करना। हम सुनते हैं परमेश्वर की आवाज़ पर मन को कठोर कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना है। फिर से इब्राहिम सात और आठ में जो जैसा पवित्र आत्मा कहता है कि यदि आज तुम उसके शब्द सुनो तो मन को कठोर ना करो, जैसा कि क्रोध दिलाने के समय और परीक्षा के दिन जंगल में किया था। यहाँ पे जिस चीज़ पे जोर दिया जा रहा है वो है आत्मा का शब्द, परमेश्वर का शब्द। वो क्या कहता है उसे सुनो। अगर उसे नहीं सुना तो आपका मन हो जाएगा कठोर। वो लोग आज भी उन बातों को कठोर करते हैं।
परमेश्वर की बातों को नहीं सुनते। हम परमेश्वर की शिक्षा को नकारना नहीं है, हमें परमेश्वर की शिक्षा को अपनाना है। यूहन्ना चौदह छब्बीस लिखता है, परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा वह तुम्हें सब बातों सिखाएगा। जो कुछ भी, जो कुछ मैंने तुमसे कहा वह सब तुम्हें स्मरण करा, कराएगा। पवित्र आत्मा को, पवित्र आत्मा को काम है परमेश्वर की बातों को याद दिलाना, परमेश्वर की बातों को सिखाना, हमें इसे नकारना नहीं है। जैसा कि दूसरे यूहन्ना एक नौ में लिखा है, जो कोई आगे बढ़ बढ़ जाता है और मसीह की शिक्षा में बन, बना नहीं रहता, उसके बाद उसके पास परमेश्वर नहीं है। जो कोई इसकी शिक्षा में स्थिर रहता है उसके पास पिता भी है, पुत्र भी है। हमें मसीह की शिक्षा में बना रहना। अगर हम उसकी इसी शिक्षा में बना नहीं रहते तो हमें हमारे पास परमेश्वर नहीं है। अगर हम इसकी शिक्षा में स्थिर रहते हैं तो उस, हम उसके पुत्र कहलाते हैं। पिता होने का हक हमें मिलता है। सो जैसा पवित्र आत्मा कहता है, यदि आज तू उसका शब्द सुनो, जब उसके शब्द को सुनते हैं, उसके शब्द क्या है, उसके शब्द मसीह की शिक्षा, पवित्र आत्मा हमें क्या सिखाता है? मसीह यीशु की सिखाए हुए हर रास्ते, हर शिक्षाएँ, पवित्र आत्मा क्या चाहता है? कलीसिया से परमेश्वर यीशु की शिक्षा जुड़ी रहे, हमें इसे नकारना नहीं है। पवित्र आत्मा क्या चाहता है? कलीसिया से परमेश्वर यीशु की शिक्षा जुड़ी रहे। और बहुत सारे कलीसिया हम देखते हैं परमेश्वर की शिक्षा को लेकर ढीले ढाले रहते हैं, वैसा नहीं रहना। जहाँ तुम्हारे बाप दादा ने मुझे जांच कर परखा और चालीस वर्ष तक मेरे काम देखे, चालीस तक साल तक उनको लगा रहा कि परमेश्वर के साथ है, उनके साथ है, पर उसने उन, उसने ये नहीं पता था परमेश्वर उसने उससे रूठे हुए हैं, गुस्से में है। लूका नौ पैंतीस में लिखता है, और उस बादल में से यह शब्द निकला कि यह मेरा पुत्र और मेरा चुना हुआ, इसकी सुनो।
ये किसके लिए था? यहूदी लोगों के लिए। उनको लगा मूसा चुना हुआ है, उनको लगा याकूब, उनको लगा यूहन्ना चुना हुआ है, यूहन्ना की टीचिंग को चुना हुआ है। इसकी सुनो और किसी की नहीं। परमेश्वर की बातों को सुनने के लिए वो कह रहा है, किसी और की नहीं सुनो, किसी की मत सुनो। आज बहुत लोग यीशु को, परमेश्वर यीशु को रखते हैं, पर सुनते किसी और की और की है। जैसे इसराइल ने परमेश्वर को रखा, पर सुनते किसी और की थे, खुद की सुनते थे वो। गलाती चार पाँच का चार में लिखा है, तुम जो व्यवस्था के द्वारा धर्मी ठहराते ठहरना चाहते हो, मसीह से अलग और अनुग्रह से गिर गए हो। परमेश्वर की शिक्षा नहीं चल, चलाते वो वो अनुग्रह से अलग हो गए हैं और परमेश्वर परमेश्वर की टीचिंग को हमें पवित्र आत्मा के द्वारा हमें मिलती है। पवित्र आत्मा हमें हर चीज़ में व्यवस्था से दूर रखता है जो हमारे लिए सही नहीं है। हमें सही टीचिंग देता है, हम हमें गाइड करता है, हमें इनकी बातों को मानना है, परमेश्वर की शिक्षा को हमें जानना है। आज हम वही प्रार्थना करते हैं परमेश्वर कि हम गलत शिक्षा की ओर ना जाएं, हम आपकी आपकी बात माने, आपकी राह पर चलें, हम ऐसे भटकने वाले लोगों की तरह ना बने। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर हमें सही रास्ता दिखा, हम उस भटके नहीं, गलत रास्ते में ना जाए, पर आपकी बातों को मन लगा, आपके अंदर बने रहे। आप हमें बचा, आप हमें मदद कर, हम आपके ऊपर डिपेंडेंस रह के चले, खुद पे नहीं, किसी और पे नहीं। हम ऐसे प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से मानते हैं, आमीन।